है इस लेक्चे में हमारा टॉपिक है 3.7.3 ला अफ कंसरवेशन अफ मोमेंटम फ्रेंड्स ला अफ कंसरवेशन अफ मोमेंटम को एक्जम्पल से समझेए 3.7.3 ला अफ कंसरवेशन अफ कंसरवेशन अफ को मोमेंटम फ्रेंड्स ला अफ कंसरवेशन अफ को मोमेंटम को सामिने के लिए कंसिडियर करते हैं कि एक ब्लॉक है इसका मास M है और इसकी विलास्टी B है यह यह इस ब्लॉक का कुछ मोमेंटम है P और यह ब्लॉक और यह ब्लॉक प्रिक्शन लेस सार्फेस पर मोग करता है इसके दाव स्ट्रेंट्स इसी सेर्फेस पर इसी प्रिक्शन लेस सार्फेस पर एक विशना ब्लॉक भी मुझोद है इसका मास M है अब स्ट्रेंट्स करें कि इस ब्लॉक का का मोमेंटम P1 इस इको तो 5 विटर सेकंड और इस दूसरे ब्लॉक का मोमेंटम P2 वह है 0 विटर सेकंड यह दूसरा ब्लॉक रेस्ट की हालत में इस प्रिक्शन लेस सब्सक्राइब इस ब्लॉक करता है और उसे ब्लॉक के साथ बॉलाइट करता है और आफ्टर को इस दूसरे ब्लॉक को मोमेंटम ट्राश्फर करता है जाय है कि ब्लॉक के बाद यह ब्लॉक भी ब्लॉक करना शुरू करनेगा और इस ब्लॉक की मोशन कम हो जाएगी पहलेगी सो स्ट्रेंट्स आफ्टर पॉलीजिन कि फिर्स करते हैं कि ब्लॉक वन का मोमेंटम पी वन डेंस वह हो जाता है तू न्यूटर सेक्ड यहनिके पॉलीजिन के बाद यह इस दूसे ब्लॉक के साथ पॉलाइटर और ब्लॉक तू का मोमेंटम भी वन डेंस तो हो जाता है त्री न्यूटर सेक्ड और फ्रेंट्स गौर करने से मालूम होता है कि इस सिस्टम का मोमेंटम जिसमें यह दो ब्लॉक्स कड़ें हैं इसका इनिशन मोमेंटम यानिके डिफोर कोलिजन वह इक्वल है निक्वमेंटम यहनिकी वो मोमेंटम जो आफटर होता है कि इनिशन मोमेंटम पी आई है और फानल इंड इनिशन मोमेंटम जो को लेर्ण से पहले है वह है और फाईनल को रोड्राइक और है वह है और अगर हम इसको एट करें तो इससे भी पाइफ सेकंड का मोमेंटम इसका मतलब है कि विफोर को लिजन और आफर को लिजन मोमेंटम सेम है यह निके मोमेंटम में कोई लॉस नहीं आए लेहाजा इस सिस्टम का मोमेंटम कांजर्ड मोमेंटम इस कांजर्ड यानि के नो लॉस इन मोमेंटम नो लॉस इन मोमेंटम इसके ना स्टर्ड्स आपो लोगोंने और क्या होगा के यह सर्फेर्डिस पर यह दो ब्लॉक्स पड़न हुए यह फ्रिक्शनले सर्फेर्ड यह कोई पूब स्टर्ड यह का ममेंटम नोर्च वलॉस ब्लॉस का मोमेंटम लॉस ब्लॉस का मोमेंटम अप यह सर्फेसे चल पीसेसिंद। Surface is frictionless, any case, no external force, applied या system is isolated, isolated system, यानिके जिस system पर बाहर से कोई external forces applied ना हो, कोई बेरोनी interaction ना हो system पर और उसके इसके इसके इलावा इन ब्लॉक्स पर कोई gravitational force भी आमल नहीं कर रहें, इसके इलावा इन ब्लॉक्स पर कोई gravitational force भी अमल नहीं कर रहें, तो ये system isolated है और इसके इसम का external interaction इस system पर नहीं हूए, इस लिए जब ये अभैस कनसी ट्रेट्स आपस में करते हैं यह व्लाक इंट्रेट्रेट करते हैं तो इनका मोमेंटम अंजर्ड मज़ा है लुकंड पी How मेर्ड़ेश्र। इसका मतल है कि इसला भिडिए ओपै और वो एकुल है जीरो आएगा यहींकि नो चेंज इन मोमेंटम में कोई चेंज नहीं है जीरो चेंज इनिके मोमेंटम इस गौंजर्ण्ड या इसको इस तरह समझ जासते है कि इनिशल मोमेंटम पी आइए वो है 5 प्लस जीरो और फाइनल मोमेंटम है प्लस त्री यहने कि 5 इस इकोल तू 5 यह 5 माइनस 5 इस इकोल तो जीरो तो चेंग इन मोमेंटम इस जीरो प्लेश कोंव सच्ट ने नीआ यहां पर तो हमने की दो ब्लॉक्स को कशिए गिए दोsa ब्लॉक्स。 तो यह किसरे मोमेंटम ब्लोक को ट्रांसर करें आफटर कुली जन मोमेंटम को अगर एड के ज़ए आज था तो वो दोनो एक जैसे होंगे आज तो यह नहीं कि इनिस्सेल मोमेंटम और पॉलिडर और आफ्टर मोमेंटम आफ्टर मोमेंटम को दोनों जैसिस्ट्रम आइसोलेटर कुछ और अईसोलेटर जाकता है कि कोई कॉटेनर है और उसमें के बार्टिक लगा एट के पार्टिकल्ट और वह container isolated है तो उसके अंदर जो air के पार्टिकल होंगे वो इसके साथ interact करेंगे collide करेंगे इसने इलावा container के बाल के साथ भी collide करेंगे और टाइम जाहे एक गंटा दुझा जाहे जो भी गंटा दुझा है या चाहे एक हफ़े का करेंगे तो उनका momentum loss नहीं होगा वह इसी तरह के पार्टिकल एक दूसरे के साथ collide करते रहेंगे वी same momentum जो के pollution से पहले है और जो pollution के बाद भी क्योंकि स्ट्रेंट्स के पार्टिकल्स का मास या वेट इसना कम होता है कि उसका पार्टिकल्स को नीचे कॉंटेनर में मिल्टा या उनका momentum कम करते हैं कि जिसकी वाज़े से अंदर कॉंटेनर में मौझूद air particles की kinetic energy कम होता है और उसके वाज़े से momentum भी कम होता है और उनके collision current कम हो जाएगा यानिके momentum में loss आज़ेगा इस situation में हम कहेंगे कि container में मौझूद air particles वो इसी isolated system में मौझूद नहीं है यानि कि container isolated system नहीं है कुंकि उसका temperature बाहर से कम कियाता है और यही बज़ा होगी कि जब momentum loss हो जागा तो air particle या gaze के particle उनका state भी change हो जागा तो तसके temperature उनका कम कर देगा और वो liquid state में transfer हो जाएगे वो gaze के particle और चुंकि air liquid state में transfer होने पाद उनका momentum बहुत कम हो जाएगा और उनके interaction rate या को बहुत कम कर देगा इस इस तरह अगर moment temperature को मज़ीद कम करने है तो momentum मज़ीद कम हो जाएगा और इसके इलावा वो गेज जो liquid state में थी वो solid state में transfer हो जाएगा सो अगर isolated system ना हो तो momentum conserve नहीं रहता TCB system का unisolated system का इसके लिए इसकी निसाल इस तरह भी दी जा सकती है कि आप लोगोंने करम बोर्ड का ये पेला होगा उस पे sticker जब एक दूस एक साथ stripe करते हैं तो अगर करम बोर्ड के surface को powder से ही अगर इसकी मज़ से बहुत गयादा smooth का ले ज स्टिकल को अगर collide के जाए तो वो इस तरह collide करते रहेंगे जाहे एक लेंडेकर टाइम को करते हैं और हम कहेंगे कि करम बोर्ड का जो system है तो वो isolated system है हाला कि ये possible नहीं है मैं मिसाल के बहुत आप लोगो बता रहा हूँ है इस तरह हम snoker game की इसान भी दे सकते हैं या उसमें बियर्ड बॉल्ड जब वो एक दूस के साथ collide करते हैं तो अगर बियर्ड बॉल्ड और स्टोकर बोर्ड का सर्फिस है उसकी तरम्यान अगर friction ना हो friction नहीं साथ हो तो वो बियर्ड बॉल एक दूसे के साथ collide करते रहेंगे और गंटा को दूर जाएगा दो गंटे को दूर लेकिन जोंके system isolated होगा है इसलिए वो बहुत इस तरह collide करते हैं जो के again possible नहीं है इसकी love friends जब bomb explode होता है तो bomb के अंदर जो गेस के molecule होते हैं या gun pounder होते हैं इसको ignite करने के बाद उस गेस के particles या gun pounder के particles उनकी kinetic के नचीब बहुत बढ़ जाती है उनका momentum बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और वो particles एक दूसे के साथ collide करते हैं और उसके इलावा bomb का जो surface होता है जो अंदरूनी surface होता है उसके जो दूबाल होते हैं उसके साथ भी बनाइड करते हैं तो अगर bomb explode ना हो यानिक isolated system bomb तो वो particle इस तरह बनाइड करते रहेंगा और उनका momentum conserved रहेंगा लेकिन चुब के bomb explode कर लेता है इसकी वज़ए से इसके particles का momentum होता है वो उसके fragments में transfer होता है वो bomb के fragments चारों तरह पैल जाते हैं तो यही वज़ा वाती है कि momentum transfer होने की वाज़े से bomb के जो fragments होते हैं वो दूर दूर तक पहल जाते हैं due to momentum और वो momentum जो हता है वो उन case के particles या वो gun powder के particles जिनको effect कर दी है कि इससे friends आप लोगने marbles देखे होंगे चुटे-चुटे-चुटे marbles इससे बच्छी केलते हैं अगर वो marbles इसी frictionless surface पर एक तुसके साथ collide करें तो हम कहेंगे कि उनका momentum conserve रहेगा before collision and after collision अगर इस surface पर वो collide करें वो frictionless हमने बहुत सारे मिसालों से समझ लिया कि isolated system क्या होता है यहीं कि वो system इस पर external forces इंट्रेक्ट ना करें और इसके इलावा का isolated system के अंदर constituents का momentum का constituents के momentum का concerned होना कि यहीं कि जब momentum में कोई loss ना आ रहा हो अंदर को मेंटम कम ना को रहा हो या ज्याद़ भी ना हो रहा हो तो इसका मजल है कि इस consistency का momentum concert है इस से स्ट्रेंट्स लाव का अंदर्वरिशन आ प्रमेंटम के topic का के टॉपिक में आखिर में डिफिनिशन लिखी थी है लाव का अंदरेशन अप मोमेंटम की इट सेट्स एट इफ दिफ एर इस नो एक्स्टरनल पोर्स एप्लाइड वा सिस्टम अलीनियर मोमेंटम आप्टेट सिस्टम रिमेंड पॉस्टेट की थाएंग स्ट्रेंट्स उमीड है क्या भी आप लोग लाव कंदरेशन अप मोमेंटम के डिफिनिशन को समझ सकते हैं स्ट्रेंट्स नेक्स लेक्टर में हम इलास्टिक एड़ एलास्टिक को दिफिनियों के आख रहें तब तक कुछ आप लोग, ला आपका अंदर विश्वा को में आटे कुछेंगों के स्टुड़े कुछेंगों स्वेड्स अभी तके लिए एंगा